नमस्कार भासकर जी साइन्स में फिर से आपका स्वागत है आज का हमारा टापिक्स है राइबोसोम्स जैसा कि हमने आपको नुकलियस, नुकलियस के बाद में हमने इंडोपलाजमी क्रेटिकूलम और इंडोपलाजमी क्रेटिकूलम के बाद में हमने राइबोसोम्स को आपक 50-20 का एक गोलाकार नान-membrane का ज्हिली का एक कण होता है जिसको हम आर ने पार्टिकल्स के भी नाम से जलते हैं कभी कभी आपको यह पूछेगा कि राइबोस्स के पास कितनी ज्हिलिया होती हैं कितने मुझमा लिखा रहेगा एकВот Two four छो कुछ नहीं तो आप उसपर क्या करेंगे कुछ नहीं का टिक लगाएंगे क्योंकि राइस पहले हम आपको बता दें राइबो सुरुम्स जो होता है यहां राइबो सुल्म्स बना आमक साइंटिस्ट ने इनको सेम के बीज में देखा था कुछ समय बाद 1955 में यह नए साइंटिस्ट आया जिनको हम कहते हैं पेलेड पेलेड ने इसको जन्तु की कोशिका में भी देखने का दावा किया और इसके बाद में सन 1974 में इनको इस काम के लिए नॉबिल प्राइज भ सेडिमेंटेशन कोफिसियंट यानि कि जो आप देख रहे हैं कि राइबो सुम्स के बाद में सत्तर यस असी यस जो यस लिखा है यही आपका सेडिमेंटेशन कोफिसियंट है यानि इसको हिंदी में हम कहते हैं आवसाधन गुडांग आवसाधन गुडांग क्या होगा हम को नेक्स्ट आगे के ही वीडियो में बताएंगे सेडिमेंट एंड यानि कि आउसाधन गुडांग के आधार पर राइबोसोंस जो होता है दो प्रकार का होता है एक 70S राइबोसोंस होता है और तो यहां क्यों 70 कहा गया क्योंकि जो 50 यहस और ढ़र 108 होते हैं तो यह इनको गिना त yapmış सत्तर इसलिये जाता है बाकी जो होता है ऐसे खांचा की तरह ऐसे चूड़ी की तरह ऐसे बैड़ जाता हैं तो नट का अलग गिनेंगे तो बोल्ट का अलग गिनेंगे तो नट में दस चूड़ी बोल्ट में दस चूड़ी तो नस और दस मिला के 20 हो जाएगा लेकिन उस पर माल लीजिए हम 5 इस पर नट में चड़ाते हैं 5 बोल्ट में कि यह किस प्रकार से छोटा Bieromet zor Oneवे बड़ा राईबोस्म से एक पर कैसे बैठता है तरू इसके बाद में सत्तर आश राईबोस्म से अजो होता है यह यह आपके क्लोरोखिल और माइट्रोकांड्रिया पर मुजूद होता और 80S ribosomes जो होता है यह 80S ribosomes दो ribosomes से मिलकर के बनता है एक 60S और एक 40S इसमें जो होता है इसकी जो चूड़ी की कसिंग होती है यह इसमें 20S गायब हो जाता है 70 और 60 और 40 मिलकर के 100 होंगे तो यह 100 होने चाहिए लेकिन यह 80S ribosomes होता है अब यह 80S 20 इसमें चूड़ी में खर्च हो जाता है इसे नाते यह 70S ribosomes कहा जाता है 80S ribosomes जो होता है यह आपका rough endoplasmic reticulum पर अधिकांसता पा जाता है अथवा फिर सोतंतर रूप से cytoplasm कोशिका के जिवद्रब में सोतंतर रूप से यह धसा रहता है अब यहाँ आप structure भी देख सकते हैं कि 70S और 80S का ribosomes का structure 70S ribosomes जो होता है इसकी length जो लंबाई होती है 290 इंगस्ट्राम होती है अब यह भी जानली जी आप इंगस्ट्राम क्या होता है एक इंगस्ट्राम बराबर होता है 10 के घाते माइनस 10 मीटर ठीक है तो 70S आपका जो होता है आपका यह 90 इंगस्ट्राम लंबा होता है और 210 इंगस्ट्राम चवड़ा होता है 70S में आप देख लीजे 30S और 80S जो जो जोईन्ड होते हैं इसके जो दोनों भाग होते हैं यह magnesium iron magnesium iron से जोईन्ड होते हैं माइगनीसियम आयन की सांदरता अगर इसमें 10 गुना अधिक बढ़ा दी जाती है तो यह 70S 30S में और 50S में बिभागत हो जाते हैं बट जाते हैं जैसे कि यही क्रिया आपको 80S में भी देखने को मिलेगी 80S में आप देख लीजिए इसकी चोड़ाई जो है यह 200 से 240 इंगस्ट्राम की है और इसकी लंबाई जो है 300 से 340 इंगस्ट्राम की है इसके भी जो छोटा राइबोसोम्स और बड़ा राइबोसोम्स जो होता है यह माइगनीसियम आयन के ही माध्यम से बढ़ा होता है यदि इनके इनको राइबोसोम्स को अलग करके उनमें माइगनीसियम आयन का कांसेंट्रेशन बढ़ा दिया जाता है तो यह राइबोसोम्स क्या होते हैं छोटे बड़े राइबोसोम्स अलग हो जाते हैं अब हम आगे चलते हैं जब प्रोटीन का संसेलेशन होता है याणि सेंथेसिस होता है तो चार पांच राइबोसोम्स मिल करके चार पांच राइबोसोम्स क्या होते है यह हम आरन्य पर जाकर बढ़ जाते हैं तो उनको हम क्या कहते हैं, पाली राइबोसोम्स, ठीक है, पाली राइबोसोम्स, अगर दो राइबोसोम्स बैठते हैं, तो उनको डाइमर कहते हैं, अगर दो से अधिक हो जाते हैं, दो से अधिक जब भी होगा, तो चार होगा या पांच होगा, तो उनको हम कहते हैं, पाली अभी हम आगे आगे हम आपको दिखा रहे हैं कि किस प्रकार से चोटा राइबोसोंस बड़े राइबोसोंस पर बैठ रहा है और यह प्रोटीन संसिलेशन में किस तरह से भाग लेता है अब हम राइबोसों के इंट्रोडक्शन के बाद में देखते हैं इस अपनी क्रिया आगे कैसे करता है असी यस राइबोसों में हम देख रहे हैं असी रैस राइबोसों में एक छोटा सा 40 यस राइबोसों एक बड़ा शाठ चैयास राइबोसों यह मैगनीशियम के फ्रूर्व duż एक राइबोसों अगर चोड़ार सब्सक्राइब जोड़ने हैं तो आपको क्या होगा यह आरने यह आरने के तुकड़े जो है यह आरने के टुकड़ों पर जाकर कि चार से लेकर के पांस तक राइबोसोंस बढ़ जाता है उसको हम अक्ताते हैं पाली राइबोसोंस ठीक है फिर इसके बाद में अब आप एक नए बैज्यानिक आ गए जिनका नाम है जेम्स ए लैक जेम्स ए लैक नामक साइंकिस्ट आए और अपना भी नाम जोड़ने के ल पहले राइबोसोंस में कुछ बताने से पहले हम आपको बताएंगे कि राइबोसोंस डाइमर और पाली राइबोसोंस कैसे बनाता है यह एक 80 राइबोसोंस अगर आप देखेंगे तो 80 राइबोसोंस में 40 यस राइबोसोंस छोटा 60 है यस राइबोसोंस वड़ा यह कि जोड़ रहा है तो कितना छोड़ा होगा फिर इसके बाद में मैंगनीसियम आयन के माध्यम से एक राइब यसी यस राइबोसों मिल करके दो राइबोसों से एक भी चुड़ सकता है यह नियम है जिसको हम डाइमर कहेंगे उसका जो लेंथ होगा इसकी जो यूनिट बोली जाएगी यह 120S बोली जाएगी उसके बाद में आप देखिए यह आपका अगर दो से अधिक राइबोसों से एक जगह आना चाहते हैं तो उ होगा अब इसके बाद में सरो 19774 तक इसकी चर्चा चुली इसके बाद में उन्हें 81 में आए messy makes a like जbles अए याख ने क्या बताया एक 170S के बारे में उन्हें क्या बताया कि रह जो यूनित होती है 70S की 2 unit होती है एक 30S unit 30S unit के पास में एक हेड़ होता है उसके नीचे एक बेस होता है और इसके इस भाग को माल unit कहते है यह प्लेटफार्म कहा जाता है और प्लेटफार्म के Central Pro-Nutens होता है, यह Central Pro-Nutens जो हता है, यह Clift में जा करके ऐसे बढ़ जाता है, जब Clift में जा करके ऐसे बढ़ जाता है, तो यह आपका 70S Ribosomes हो जाता है, अब हम आपको Protein Sensilation, Ribosomes में Protein Sensilation का क्या क्याम है, इसको दिखाते हैं, Protein Synthesis on Ribosomes, जैसा कि अभी हमने आपको पीछे बता है, Ribosomes का सबसे महत्रपूर काम जो होता है, प्रोटीन का Sensilation करना होता है, प्रोटीन का Sensilation वो कैसे करता है, यम RNA के सहायता से, जब Nucleus से, उसको DNA के माध्यम से सिगनल मिलता है, DNA का ही, DNA का ही, यह code आता है, Ribosomes के पास, Ribosomes से ही क्या करता है, यह पूरे Cytoplasm में फैल जाता है, प्रोटीन निर्मार की है, क्रिया को संपन करता है, आगे के क्लास में, आगे के क्लास में, हम पहले आपको बताएंगे, Sedimentation, Coefficient या, Wedwork Unit, जिसको हम हिंदी में आउसादन गुढांग काते हैं, आउसादन गुढांग, सेडिमेंटेशन, Coefficient का जरूरत क्या पढ़ा, जब तक हम यह नहीं जान पाएंगे कि 70S और 80S राइबोसोंस कैसे पचाने जाते हैं तब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे हमारा नेक्स्ट वीडियो जो होगा यह सेडिमेंटेशन कोफिसियंट इसके बाद में गल्जी कांप्लेक्स गल्जी बोडी का नंबर आएगा